Hello everybody, class 11th economics के अंदर आपका एक बार फिर से स्वागत है। लास्ट वीडियो के अंदर अपन अपना एट्थ चैप्टर जिसका नाम है सूचकांक स्टार्ट कर दिया था और अपन ने देख लिया था कि यदि हमें दो विभिन्न अवधियों के मध्य में संबंधित चरों के समूह के परिमाणों के अंदर जो अंतर आया है उसकी तुलना करनी है तो हमें जिन सांख्यिकी माप की आवश्यकता होती है वे सांख्यिकी माप कहलाते हैं सूचकांक। अर्थात सूचकांक के द्वारा हम संबंधित चरों के समूह के परिमाणों में आए अंतर का ज्ञान कर सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं, तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। तो ये अपन ने देख लिया था लास्ट वीडियो के अंदर। फिर अपन ने देखा था कि जो अपने सूचकांक होते हैं उनकी विशेषताएं क्या-क्या है, सूचकांकों की सीमाएं क्या-क्या है और महत्वपूर्ण सूचकांक कौन-कौन से हैं। आज की वीडियो के अंदर अपन देखेंगे कि सूचकांक की रचना के समय ध्यान रखने योग्य बातें कौन-कौन सी है और साथ में देखेंगे आधार अवधि किसे कहते हैं और सूचकांकों की रचना क्या है और सूचकांकों की रचना अर्थात सूचकांक ज्ञात करने के सूत्र कौन-कौन से हैं। सबसे पहले बात कर, ज्ञात करते हैं अपन सूचकांक, सूचकांक रचना के समय ध्यान रखने योग्य बातें। अर्थात यदि हमें तुलनात्मक अध्ययन करना है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब हम बाजार में जाते हैं तो हमें पता चलता है कि कुछ वस्तु की कीमतें बढ़ गई है और कुछ वस्तु की कीमतें कम हो गई है। तो कीमतों में परिवर्तन और कमी का जब अपन विश्लेषण करते हैं तो हमें आवश्यकता पड़ती है सूचकांक की, और जब अपन सूचकांक की रचना करते हैं तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। ये बातें होती है उद्देश्य के बारे में स्पष्ट जानकारी। जब अपन सूचकांक की रचना कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि हमारा उद्देश्य क्या है। उचित भार का चयन, मदों का चयन, अर्थात हम जिन मदों का, जिन मूल्यों का चयन कर रहे हैं वो इस तरह की हो कि वो अन्य मदों या दूसरी, दूसरे मूल्यों का प्रतिनिधित्व कर सके। आधार वर्ष का चुनाव, जब अपन सूचकांक की बात करते हैं तो सूचकांक दो अवधियों के मध्य में तुलनात्मक अध्ययन है। एक अवधि को आधार अवधि लेते हैं और दूसरी अवधि को जो कि करंट ईयर या जो चालू सत्र जिसको कहते हैं बात करते हैं। तो जब हम सूचकांक की रचना कर रहे हैं तो उस वक्त हमको आधार वर्ष का चयन करना होता है। तो हमें हमेशा आधार वर्ष ऐसा लेना चाहिए जो सामान्य हो, अर्थात ऐसा नहीं कि हम आधार वर्ष, आधार वर्ष उसको ले लें जब बाढ़ आ गई थी, सूखा पड़ गया था, कोई प्राकृतिक, प्राकृतिक आपदा आ गई थी या किसी प्रकार का युद्ध चल रहा था। तो जब अपन सूचकांक का निर्माण कर रहे हैं, सूचकांक की रचना कर रहे हैं, तो हमें आधार वर्ष के चयन के अंदर बहुत सावधानी रखनी होगी। आधार वर्ष का जो चयन करते हैं वो एक सामान्य वर्ष होना चाहिए।
माध्यों का चुनाव, अर्थात हम जब आ, किस माध्य का यूज़ करके अपन सूचकांक निकाल रहे हैं, ये ध्यान रखना है। मदों व प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर सूत्र का चयन, जैसे अभी अपन आगे पढ़ेंगे लेस्पेयर की कीमत सूचकांक, पाशे का मूल्य सूचकांक, तो हमारे किस प्रकार के प्रश्न हैं उसके ऊपर अपन सूत्र का चयन करेंगे। इसके बाद होता है आंकड़ों के संग्रह में सावधानी। जब हम आंकड़ों का संग्रह करते हैं, क्योंकि अपन ने पहले दूसरे पार्ट में पढ़ लिया था कि सांख्यिकी विधि से यदि हमें किसी समस्या का समाधान करना है तो प्रथम आवश्यकता काय की होती है, आंकड़ों की, डेटा की, और उसके लिए अपन को आंकड़ों का संग्रह करना पड़ता है। और आंकड़ों का संग्रह अपन प्राथमिक आंकड़े होते हैं, द्वितीयक आंकड़े होते हैं, और आंकड़ों के संग्रह की कई सारी विधियाँ होती है। तो हमें आंकड़े विश्वसनीय ही चाहिए। हम आंकड़े वहाँ से लेंगे, इसका स्रोत ऐसा होगा जो विश्वसनीय हो, जो मान्यता प्राप्त हो, जो वैधानिक हो। तो आंकड़ों के संग्रह में सावधानी और प्राथमिक आंकड़े प्रयुक्त नहीं करने की स्थिति में द्वितीय आंकड़े यदि अपन ले रहे हैं तो हमें देखना होगा कि उसका स्रोत कौन सा है, कहाँ से अपन ये आंकड़े ले रहे हैं, किसी विश्वसनीय स्रोत से ही हमें आंकड़ों का चयन करना है। तो ये तो हो गया सूचकांक की रचना के समय ध्यान रखने योग्य बातें। आगे बात करते हैं आधार अवधि, क्योंकि हम पहली वीडियो में और इस वीडियो के अंदर अपन बार बार बात कर रहे हैं कि सूचकांक के निर्माण के समय हमें दो अवधियों के मध्य में तुलना करनी होती है, एक आधार या बेस ईयर और दूसरा होता है करेंट ईयर। तो आधार अवधि क्या होती है? तो आधार अवधि जिस अवधि से तुलना की जाए, जब अपन दो अवधि की बात करते हैं, एक अवधि तो वर्तमान अवधि होती है और दूसरी अवधि पूर्व की, भूतकाल की कोई अवधि होती है। तो हम जिस अवधि से इसकी तुलना कर रहे हैं, आंकड़ों का, हम वर्तमान आंकड़ों का की तुलना भूतकाल की जिस अवधि से कर रहे हैं उस अवधि को आधार अवधि कहते हैं या आधार वर्ष भी कहते हैं। जैसे यदि हमें किसी वस्तु की कीमत की जो तुलना करनी है तो 1999 में उस वस्तु की कितनी कीमत थी और 2022 में कितनी कीमत थी, तो जो 1999 है वह आधार अवधि कहलाएगा। और आधार अवधि में सूचकांकों का मान 100 लिया जाता है, मतलब 100 मान करके फिर आगे अनुपात और प्रतिशत निकाला जाता है। तो सूचकांक की रचना के समय ध्यान रखिए, रखने योग्य बातें देख ली कि उद्देश्य क्लियर हो, प्रश्न ऐसे हो कैसे उस पर डिपेंड करता है, सूत्र कैसा हो, आधार वर्ष का चयन करना है, मदों या मूल्यों का चयन करना है और मूल्य ऐसे हो जो प्रतिनिधि मूल्य हो। इसके बाद होता है कि हमें उद्देश्य के बारे में स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए, माध्यमों का कौन सा चुनाव कर रहे हैं ये पता होना चाहिए, उचित भार का चयन अपन को करना है। अब अपन आगे आते हैं सूचकांक की रचना। तो सूचकांक की रचना की मुख्य रूप से दो विधियां हैं, समूहित विधि और मूल्यानुपात की माध्य विधि।
समूहित विधि को भी दो भागों में बांटा है, लेस्पेयर कीमत सूचकांक, पाशे का मूल्य सूचकांक, और फिर अपन देखेंगे मूल्यानुपातों की माध्य विधि। तो सबसे पहले बात करते हैं समूहित विधि। समूहित विधि के अंदर क्या करते हैं, हम दो अवधियां लेते हैं, आधार अवधि या आधार वर्ष और करंट ईयर या वर्तमान वर्ष या चालू वर्ष भी उसको कहते हैं। तो आधार अवधि के अंदर किसी वस्तु की कीमत और उसकी उपभोग की मात्रा का दोनों का योग मल्टीप्लाई करके योग निकाल लेते हैं, और चालू वर्ष में भी उसी वस्तु की कीमत और उपभोग, उपभोग की मात्रा, जब चालू वर्ष में वस्तु की मात्रा और आधार वर्ष के उपभोग की मात्रा दोनों का गुणा करके और अपन चालू वर्ष का समूह व्यय और आधार वर्ष का समूह व्यय ज्ञात कर लेते हैं, दोनों का अनुपात निकाल लेते हैं और सौ से गुणा कर देते हैं, तो अपना समूहित विधि से अपन को सूचकांक की रचना हो जाती है। कैसे? तो पहले देखेंगे लेस्पेयर कीमत सूचकांक। लेस्पेयर कीमत सूचकांक निकालना है तो P zero one, P zero one का मतलब होता है सूचकांक, सूचकांक चालू वर्ष और आधार वर्ष के बीच की तुलना। अब इसके अंदर मैंने लिखा है P one Q zero. P one का मतलब होता है चालू वर्ष में वस्तु की कीमत, क्यू जीरो होता है आधार वर्ष में उपभोग की मात्रा, P zero Q zero, P zero मतलब आधार वर्ष में वस्तु की मात्रा, क्यू जीरो आधार वर्ष में उपभोग की मात्रा। तो इसको अपन इस तरह भी लिख सकते हैं, चालू वर्ष का समूह व्यय और आधार वर्ष का समूह व्यय मल्टीप्लाई बाय सौ, और इसके अंदर अपन को सिग्मा लगाना होगा, अर्थात इसका योग भी करना होगा, बिना योग करे सूत्र अधूरा होगा। तो अपन यहाँ पर देख लिया कि लेस्पेयर कीमत सूचकांक के लिए अपन निकालेंगे समेशन ऑफ या sigma P one Q zero upon sigma P zero Q zero multiply hundred, अर्थात पी चालू वर्ष का समूह व्यय ऊपर लिख दिया और नीचे आधार वर्ष का समूह व्यय लेंगे, दोनों के अनुपात को सौ से गुणा करेंगे तो अपना लेस्पेयर का कीमत सूचकांक निकल जाएगा। इसमें हमें यह याद रखना है कि ऊपर तो अपन चालू वर्ष का वस्तु की कीमत के साथ में अपन आधार वर्ष का उपभोग व्यय लेंगे और नीचे आधार वर्ष में वस्तु की कीमत और आधार वर्ष में उपभोग के व्यय को गुणा करके उसका योग कर लेंगे। तो ये हो गया लेस्पेयर कीमत सूचकांक। अब होता है पाशे का मूल्य सूचकांक। पाशे का मूल्य सूचकांक भी लेस्पेयर के कीमत सूचकांक के समान ही है, लेकिन अंतर क्या है, यहाँ पर पी जीरो वन में अपन लेते हैं P one Q one, summation of P one Q one, अर्थात करंट ईयर का प्राइस और करंट ईयर का कंज्यूम क्वांटिटी, अर्थात जो अपना चालू वर्ष है उसमें कितना उपभोग की मात्रा और उसकी वस्तु की कीमत का गुणा अपॉन आधार वर्ष में वस्तु की कीमत और चालू वर्ष के अंदर उपभोग की मात्रा का गुणा करेंगे और इंटू सौ कर देंगे, तो पाशे का मूल्य सूचकांक ज्ञात हो जाएगा। देख लीजिए दोनों सूत्रों को याद करने के लिए भी यहाँ पर पी वन क्यू जीरो है तो यहाँ पर पी वन क्यू वन है, यहाँ पी जीरो क्यू जीरो है, क्यू जीरो है तो यहाँ पर पी जीरो क्यू वन है। तो ये अपन को अच्छे से याद रखना है। तो ये हो गया लेस्पेयर कीमत सूचकांक और ये हो गया पाशे का मूल्य सूचकांक।
अब अपन बात करते हैं मूल्यानुपातों की माध्य विधि। इसके अंदर क्या करते हैं, सबसे पहले प्रत्येक पद या मद का मूल्यानुपात निकालते हैं। यहाँ पर मद आएगा, प्रत्येक मद का मूल्यानुपात निकालते हैं। अब मूल्यानुपात कैसे निकालते हैं, तो वस्तु की कीमत अपन, अब सपोज एक वस्तु है तो उस वस्तु की कीमत अपन वर्तमान यानी चालू वर्ष के अंदर वस्तु की कीमत बटा आधार वर्ष के अंदर वस्तु की कीमत, उसको सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपना आर निकल जाएगा। और फिर जैसे मैंने यहाँ पर इसका लैंग्वेज भी लिख दिया है, प्राइस रिलेटिव अर्थात R current year price upon basic year price multiply by सौ, और पी जीरो वन अर्थात सूचकांक कैसे निकाल देंगे, उस आर को डब्ल्यू से गुणा करके उसका योग निकाल देंगे और नीचे आर का ही योग का ही भाग दे देंगे। अब डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू का मतलब होता है कुल भार, आ रहा है समझ में? डब्ल्यू का मतलब होता है कुल भार, जिसको अपन कुल व्यय भी कहते हैं। और डब्ल्यू को निकालते हैं, डब्ल्यू इज इक्वल टू अपना होता है पी इंटू क्यू, अर्थात किसी वस्तु की कीमत में उसके उपभोग की मात्रा का गुणा कर देते हैं तो अपन को भार ज्ञात हो जाता है। तो जब भार को आर से मल्टीप्लाई करके उन सब का योग निकाल दिया जाता है और उसी में आर के योग का भाग दे देते हैं तो मूल्यानुपातों का जो कीमत सूचकांक अपना निकल जाता है। तो इस प्रकार आज की जब लास्ट वीडियो के अंदर तो अपन ने सूचकांक, सूचकांक की विशेषताएं और सीमाएं देख ली और साथ में महत्वपूर्ण सूचकांक भी देख लिए। आज की वीडियो के अंदर अपन ने देख लिया कि सूचकांक की रचना के समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, साथ में आधार वर्ष भी देख लिया और समूहित विधि और मूल्यानुपातों की माध्य विधि देख ली। समूहित विधि के अंदर लेस, लेस्पेयर की कीमत सूचकांक विधि और पार्श्व का मूल्य सूचकांक देख लिया, तीनों तरह के सूत्र देख लिए। अब बच्चों आपको अच्छे से सूचकांक क्या है, इसका क्या उपयोग है, क्या विशेषता है, क्या हानियाँ है और क्या सीमा है और किस प्रकार सूचकांक निकालते हैं, अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल है जिसको अपन अगली वीडियो के अंदर देखेंगे। तो अगली वीडियो के साथ ही अपना एट चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। अब मात्र एक लेसन बचता है, उस एक लेसन के बाद अपने पूरे 11th के इकोनॉमिक्स की दोनों बुक पूरी हो जाएगी। तो बच्चों मेरी वीडियो को अच्छे से देखिए, बार बार रिवीजन कीजिए और नोट्स भी बनाते रहिए। और यदि आपको मेरे जो लिखे हैं मैंने नोट्स उसको भी चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के जूम करके इसको देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही काफ़ी है। अब अगली वीडियो के अंदर अपन फिर से मिलेंगे, तब तक आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you.